Hello friends, मैं जितेंद्र JP MOBILE CARE से। I hope कि आप सभी अच्छे से होंगे। दोस्तों, आज हम बात करेंगे चार्जिंग बेसिक की। चार्जिंग बेसिक क्या, चार्जिंग सॉल्यूशन की बात करेंगे, वो भी हमारे जितने भी एमटी के जो मोबाइल होते हैं उनके अंदर चार्जिंग का क्या फंडा होता है, क्या फंडा नहीं होता, ये सारी डिटेल्स हम आपको बताएंगे। और इस चार्जिंग के टॉपिक में मैं तीन चार वीडियो बनाऊंगा। तो ये मेरी फर्स्ट वीडियो है चार्जिंग की, जो चार्जिंग की आपको बेसिक चीज़ें बताऊंगा और उसके बाद मैं सेकंड पार्ट लाऊंगा, उसके बाद मैं थर्ड पार्ट लाऊंगा। तो ये जो हमारी वीडियो होने वाली है, ये एम टी के सी पी यू मॉडल जितने भी फ़ोन होते हैं उनके अंदर चार्जिंग का क्या फंडा होता है, क्या फंडा नहीं होता। तो ये वीडियो मैं उन सभी भाइयों के लिए बना रहा हूँ जिनको चार्जिंग में प्रॉब्लम होती है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को। तो देखिए दोस्तों, ये हमारा सीसी कनेक्टर है। इसकी एक जो लाइन है वो हमारी ग्राउंड होती है और इसमें जो बीच वाली लाइन है, एक डीपी है, एक डीएम है और एक एनसी होती है और एक हमारी होती है बी बस की लाइन। इसको बी बस भी बोल देते हैं और वी चार्ज भी बोल देते हैं इस लाइन को। ठीक है दोस्तों, तो अब ये जो हमारी लाइन होती है ये देखो किस तरह से जाती है। ये हमारी जो बी बस की जो लाइन है ये दो कैपेसिटर से होती हुई, हो सकता है तीन भी मिल जाए आपको, और हो सकता है कि कैपेसिटर की जगह आपको एक शॉर्ट की डायोड भी मिल जाए आपको। ठीक है, उनसे होती हुई ये फिर जाती है हमारी ओ वी पी आई सी में। ओ वी पी आई सी का मतलब होता है ओवर वोल्टेज प्रोटेक्शन। ठीक है, ये ओवर वोल्टेज प्रोटेक्शन जो आईसी होती है हमारी, ये आठ या दस वोल्ट की होती है। और इस ओवर वोल्टेज प्रोटेक्शन का क्या काम होता है, इसका काम ये होता है कि चार्जिंग की सप्लाई हमारी कभी जैसे ओवर हो जाए तो ये उस ओवर सप्लाई को ये रोक देती है, एक तरीक़ा से अपना आप की कुर्बानी दे देती है और हमारे मोबाइल मदरबोर्ड में फॉल्ट आने से बचा लेती है। तो ये काम होता है ओवर वोल्टेज प्रोटेक्शन आईसी का, यानी ओ वी पी आई सी का। उसके बाद जो हमारी ये लाइन जा सीधी जाती है, ये जाती है हमारी चार्जिंग आईसी में। अब ये चार्जिंग आईसी में भी जाती है, बहुत सी जगह बी क्यू आई सी लगी होती है, बहुत सी जगह ये पी एम आई आई सी में जाती है। ठीक है, और ये हमारी D C to D C converter भी बोल देते हैं, जिससे हमारा बी पी एच बन के निकलता है। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों आपके दिमाग में एक सवाल आ रहा होगा कि क्या हम इस ओ वी पी आई सी को बाईपास कर सकते हैं या फिर हमको ये चेंज करनी ही पड़ेगी। जी हाँ, बिल्कुल हम इसको बाईपास कर सकते हैं। तो देखो बाईपास कैसे कर सकते हैं, हमारी जो input की जो लाइन है और output की जो लाइन है, इनको आपस में हमें शॉर्ट कर देना है, यानी जंपर कर देना है, तो हमारी जो ये ओ वी पी आई सी है ये बाईपास हो जाएगी। तो इसमें बीच वाली जो लाइनें होती हैं वो ग्राउंड की होती हैं, input वाली लाइन और output वाली बॉल, यानी input वाली बॉल पे जो सप्लाई गई है और output वाली बॉल पे जो की जो सप्लाई है उनको हमें आपस में जंपर कर देना है। तो हमारी ये ओ वी पी आई सी बिल्कुल बाईपास हो जाएगी, कोई प्रॉब्लम नहीं है, चेंज करने की आपको कोई ज़रूरत नहीं पड़ेगी इसमें। ठीक है दोस्तों।
उसके बाद दोस्तों अभी काम हमारा यहीं ख़त्म नहीं हो जाता। उसके बाद क्या होता है कि उसके बाद हमारी एक लाइन और निकलती है इस बी बस वाली लाइन से, और बी बस वाली लाइन से जो हमारी जो लाइन निकलती है इस लाइन को बोलते हैं हम B C D T line. यानी B C D T line का मतलब होता है बैटरी चार्जिंग डिटेक्शन। तो इसका लाइन का काम क्या होता है कि ये लाइन होती है जब जैसे ही हम अपने मोबाइल में चार्जर को कनेक्ट करते हैं तो पावर आईसी हमारी जो होती है वो डिटेक्ट कर लेती है, वो एक तरीके से समझ जाती है कि हाँ हाँ मोबाइल के अंदर जो है वो चार्जर लग चुका है। ठीक है, इस लाइन में क्या होता है, इस लाइन में हमारी में देखो दो रेजिस्टेंस लगी होती हैं। ये मतलब एक तरीके से डिवाइडर सर्किट बना के इस लाइन को बाईपास किया हुआ है, यानी इस लाइन को पावर आईसी के लिए दिया गया है। एक इसके बीच में एक डिवाइडर सर्किट लगा हुआ है और इस डिवाइडर सर्किट में हमारी दो रेजिस्टेंस लगी हुई हैं। जो ये दो रेजिस्टेंस लगी हुई हैं, ये हमारी जो रेजिस्टेंस है एक एक थ्री थ्री जीरो किलो ओम्स की रेजिस्टेंस है और एक थर्टी नाइन किलो ओम की रेजिस्टेंस है। ठीक है, इसके बीच इसके लिए जो हमारी लाइन पावर आईसी की जो लाइन गई है बी सी जी टी वाली लाइन, इसको जब हम यहाँ से हमारी जो ये लाइन जो जाएगी इसके जो वोल्टेज बनेंगे वो बनेंगे हमारे ज़ीरो पॉइंट फाइव वोल्टेज। तो ये जो लाइन होती है हमारी इसको बोलते हैं हम बी सी टी लाइन, और ये मेन इंपॉर्टेंट लाइन होती है। मान लो हमारा कोई भी इसमें से रेजिस्टेंस ख़राब हो जाए या टूट जाए, एनीवे मतलब वाटर डैमेज हो जाए, तो चार्जिंग की हमारी सप्लाई बिल्कुल भी नहीं चलेगी, क्योंकि पावर आईसी हमारी समझ ही नहीं पाएगी कि चार्जर मोबाइल के अंदर लग चुका है। तो आप कितना मर्जी चार्जिंग पिन चेंज कर लेना, कितना मर्जी कुछ भी सप्लाई चेक कर लेना, अगर ये सप्लाई आपकी ब्रेक है या फिर कोई इसमें रेजिस्टेंस ख़राब हुआ है तो आपकी चार्जिंग सक्सेसफुली नहीं होगी। सक्सेसफुली क्या मतलब कैसे भी नहीं हो पाएगी। तो आपको ये डिवाइडर जो सर्किट बना हुआ है इसको आपको चेक कर लेना है, कोई रेजिस्टेंस ख़राब तो नहीं है इसके अंदर, वाटर डैमेज के कारण कोई इसमें कोई डैमेज तो नहीं हो गई है। और सबसे ज़्यादा इसमें जो रेजिस्टेंस जो ख़राब होती है हमारी जो जीएनडी वाली जो रेजिस्टेंस एक एक, एक सिरा जिसमें जो जीएनडी वाला है, ये लाइन हमारी सबसे ज़्यादा ख़राब, सॉरी ये जो रेजिस्टेंस होती है वो सबसे ज़्यादा ख़राब होती है, क्योंकि वाटर डैमेज की जो प्रॉब्लम आती है सबसे पहले यहीं से शॉर्ट होती है रेजिस्टेंस ये। तो ये बी सी टी वाली जो लाइन है इसको भी आप प्रॉपर चेक कर लें। रेजिस्टेंस की वैल्यू मैंने बता दी आपको, थ्री थर्टी किलो ओम्स की होती है एक रेजिस्टेंस, और दूसरी वाली जो रेजिस्टेंस होती है वो होती है थर्टी नाइन किलो ओम्स की। और इसके इससे जो सप्लाई बन के निकलती है वो निकलती है हमारी ज़ीरो पॉइंट फाइव वोल्टेज जो हमारी पावर आईसी को जाती है। ठीक है दोस्तों, I hope को आप सभी को अब अच्छे से समझ में आ गया होगा। अगर नहीं समझ में आया है तो एक बार दोबारा से मैं लास्ट में रिमाइंड करके बता दूंगा आपको कि ये सारी लाइनें कैसे कैसे क्यों कहाँ कहाँ से input हो रही है। ठीक है, अब हमारी एक लाइन और निकलती है यहाँ से, और ये लाइन हमारी जो आती है एक रेजिस्टेंस से होती हुई और एक हमारे ये कैपेसिटर से होती हुई सीधी जाती है हमारी पावर आईसी में। और इस रेजिस्टेंस की जो वैल्यू होती है ये डेढ़ किलो ओम के से लेके टू किलो ओम के समथिंग होती है। और इस लाइन में जो हमारे वोल्टेज बनते हैं वो वोल्टेज बनते हैं हमारे 2.8 वोल्टेज। अब इस लाइन का काम क्या होता है, इस लाइन का जो काम होता है वो होता है कि जैसे हमारे मोबाइल में जो बैटरी के जो परसेंटेज यानी जो सिग्नल चलते हैं, चार्जिंग के सिग्नल जो चलते हैं, ये उसका काम करती है। मान लो ये लाइन ब्रेक हो जाए या फिर ये वोल्टेज न प्रॉपर ना आए तो हमारे मोबाइल में जो चार्जिंग के जो सिग्नल चलते हैं वो बिल्कुल भी ना चलेंगे, बिल्कुल बंद हो जाएंगे सिग्नल। तो ये जो हमारी जो चार्ज एल डी ओ की जो लाइन है ये बी बस से निकल कर हमारी पावर आईसी को जाती है और इसमें जो हमारे जो वोल्टेज बनेंगे वो 2.8 वोल्टेज बनेंगे, ठीक है। तो दोस्तों ये तो हो गई हमारी input की लाइनें। जितनी भी हमारी input की लाइनें आती हैं बी बस लाइन से जितनी भी हमारी input की लाइनें निकलती हैं पीएमआई, चार्जिंग आईसी और पावर आईसी के लिए, तो ये हमारी सारी कंप्लीट लाइनें हैं। इसमें टोटल हमारी ये तीन लाइन है जो मेन लाइन होती हैं, बी बस की लाइन, बीजीडीटी लाइन और हमारी चार्ज एलटीओ की लाइन। इसके बाद हम जो बात करेंगे, इसके बाद करेंगे हम output की लाइनें कि हमारे चार्जर के लिए, चार्जिंग के लिए हमारी output की लाइनें कौन सी होती हैं, ठीक है। और ये जो भी लाइनें मैंने आपको बताई हैं ये लाइनें सिर्फ आपको एम टी के मोबाइल में मिलेंगी, जिनके अंदर एम टी के सी पी यू वगैरह लगे हुए हैं। ये आपको क्वालकॉम में नहीं मिलेंगी। ये जो बी जी टी टी की लाइन है और चार्ज एल टी ओ की जो लाइन है ये आपको सिर्फ मिलेंगी एम टी के मोबाइल में। क्वालकॉम का प्रोसेस अलग होता है, उस क्वालकॉम के लिए मैं वीडियो अलग से बनाऊंगा। ये सिर्फ अभी एम टी के सी पी यू के लिए है, तो अभी एम टी के लिए समझिए आप इसे, ठीक है। ये तो हमारी input की लाइन होगी। अब हम output की लाइनों की बात कर लेते हैं। तो देखिए हमारी जो है बैटरी चार्जिंग के लिए बी पॉजिटिव पे ये चार्जिंग आईसी से लाइन, लाइन, लाइन निकल के जाएगी एक कैपेसिटर और डायोड से होती हुई, जिसमें आपको वोल्टेज मिलेंगे 3.7 से लेके 4.2 वोल्टेज तक। और ये कैपेसिटर और जो ये डायोड है ये हमारा एक सिरा इनका ग्राउंड से होगा। और दूसरी जो हमारी ग्राउंड वाली लाइन है उसमें आपको एक रजिस्टर लगा होगा और रजिस्टर से एक होती हुई दूसरी ओर से निकल के सीधी पावर आईसी में। और इस लाइन का नाम होता है करंट सेंस। और ये जो लाइन होती है ये रजिस्टर के एक सिरे से पावर आईसी में, दूसरे सिरे से पावर आईसी में और दूसरे सिरे से होती हुई फिर सीधा ग्राउंड में जाके मिल जाती है। इसको बोलते हैं हम current sense resistor. Current sense resistor का काम क्या होता है कि जैसे फ़ोन में हमारे में परसेंटेज जो चलते हैं चार्जिंग के, ये उस परसेंटेज का काम करती है, ठीक है दोस्तों। तो ये आपको समझ में आ गया होगा। तो अभी मैं ये थोड़ा हमारा बेसिक का वीडियो था और थोड़ा डीपली वीडियो जो बनाऊंगा मैं अभी नेक्स्ट वीडियो बनाऊंगा। तो चलिए मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में। तो एक बार मैं दोबारा से समझा देता हूँ आपको। तीन लाइन हमारी input की हैंगी और दो लाइन हमारी output की होंगी। input की लाइन और output की लाइन आप देख लेना इसमें। तो मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में किसी अच्छे टॉपिक के साथ।